नमस्कार दोस्तों, अब भाई कई बार क्या होता है कि हमारे कानों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, जैसे कि भाई कान में खूंट जमा हो जाना, साथ ही कान में दर्द होना, ये सारी समस्याएं होती हैं। तो इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं clearwax ear drop के बारे में। दोस्तों इस ड्रॉप के बारे में पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं कि भाई इसको कैसे यूज़ करना है, किस कंडीशन में यूज़ करना है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या आ सकते हैं और इसको डालते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों चलिए आज का वीडियो फटाफट स्टार्ट करते हैं। इससे पहले भैया जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को यार सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक और शेयर कर दो। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि भाई ये जो clearwax ear drop है, इसका कंपोजिशन क्या है, कौन कौन सी चीज़ें इसको बनाने के लिए डाली गई हैं। तो दोस्तों इसमें बेंजोकेन पड़ा हुआ है, जो कि दोस्तों लोकल एनेस्थेटिक है, जो कि अगर आपके कान में दर्द होता है तो उस कंडीशन में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करने वाला है। साथ ही दोस्तों इसमें क्लोरब्यूटॉल पड़ा हुआ है। दोस्तों ये जो क्लोरब्यूटॉल है ये एक प्रिजर्वेटिव है। अगर बात करें तो दोस्तों इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती हैं, मतलब इन्फेक्शन वगैरह को भी ये ठीक करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। साथ ही दोस्तों इसमें पैराडी क्लोरोबेंजीन पड़ा हुआ है टू परसेंट, जो कि दोस्तों क्या करता है, आपका जो ईयर में earwax है, मतलब कान का जो मैल है, उसको सॉफ्ट करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, उसको डिसॉल्व करता है। साथ ही दोस्तों इसमें जो अगला है वो है टर्पेंटीन ऑयल, जिसको आप तारपीन का तेल भी बोल सकते हैं। ये क्या करता है कि लुब्रिकेशन का काम करता है, आपके कान में लुब्रिकेशन प्रोवाइड कराता है। अब बात कर लेते हैं कि भाई मेडिकल स्टोर पे ये जो clearwax ear drop है ये कितने की मिलती है। तो दोस्तों ये जो ड्रॉप है ये आपको सेवेंटी थ्री रुपए की टेन एम एल की ड्रॉप किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि भाई इसको कब डालना है अपने कान में। तो दोस्तों मान लीजिए कि आपके बहुत ज़्यादा कान में earwax है, खूंट जमा हो गया है, मैल जमा हो गया है और वो बहुत कड़ा है, जिसके कारण वहाँ पे बहुत ज़्यादा आपके दर्द होता रहता है, सुनने में तकलीफ होती रहती है, या फिर ऐसा महसूस होता है कि आपके कान में कुछ रूंधा रूंधा सा है, तो उस कंडीशन में इस clearwax ear drop का उपयोग करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगी ये। साथ ही दोस्तों इसका उपयोग मान लीजिए कि किसी के अगर ओटाइटिस मीडिया है, कान की एक प्रॉब्लम है जिसमें कान में दर्द वगैरह होता है, तो उस दर्द को कम करने के लिए भी इसका उपयोग होता है। ओटाइटिस एक्सटर्ना हो गया तो उसके दर्द में भी इसका उपयोग किया जाता है। साथ ही दोस्तों अगर आपके कान में इन्फेक्शन हो गया है तो उस कंडीशन में ये उस इन्फेक्शन को ठीक करने में मदद करती है। तो दोस्तों clearwax ear drop के यही उपयोग हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि भाई इसको डालना कैसे है। तो डालने का तरीका सिंपल है, जैसे आप अपनी आंखों में जो है आंखों का ड्रॉप डालते हैं उसी प्रकार से इसको कान में जो है डालना है। अगर दोनों कान में दिक्कत है तो दोनों कान में डालें, अदरवाइज जिस हिसाब से आपका डॉक्टर बताता है उस हिसाब से आप इसका उपयोग करें। अब बात कर लेते हैं कि भाई इसके साइड इफेक्ट क्या-क्या आ सकते हैं। तो वैसे तो इसके साइड इफेक्ट इतनी जल्दी नहीं आते हैं, लेकिन कुछ कंडीशन में जैसे कि आपके सर में दर्द होना, साथ ही स्लीपनेस मतलब जो है नींद ज़्यादा आना, एलर्जिक रिएक्शन होने लगना, यही दोस्तों इसके साइड इफेक्ट हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई भी साइड इफेक्ट दिखाई देता है तो इस ड्रॉप को नहीं डालना है। अब बात कर लेते हैं भाई सावधानियां क्या-क्या रखनी है। तो दोस्तों जिन बच्चों की उम्र एक साल से कम है उनमें बिना डॉक्टर की सलाह के इस ड्रॉप का उपयोग नहीं करना है। जिन लोगों को इस दवाई से एलर्जी है, पहले कभी एलर्जी रह चुकी है, तो वो लोग भी इस दवाई का उपयोग ना करें। तो दोस्तों यही था आज का video clear wax ear drop के बारे में। आशा करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।